तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। तो चलिए एक और नया फ्रेश वीडियो के साथ स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक अजीबो गरीब टॉपिक में, और मैं वादा करता हूं या फिर आप सब जो कि है खुद ही समझ जाएंगे, इस टॉपिक पे कोई भी टेक चैनल शायद ही वीडियो बनाया होगा या फिर बनाने वाला होगा कभी भी। आज हम बात करने वाले हैं जो हवाई जहाज़ होता है, जिसको aeroplane भी कहा जाता है, उसमें अचानक से अगर फ्यूल ख़त्म हो जाए या फिर पायलट को ऐसा लगे कि भाई अब जो कि है फ्यूल ख़त्म हो गया है, लेकिन हम अभी अपनी जिस जगह पे जाने वाले थे वहाँ तक पहुँचे नहीं है, तो क्या कुछ हो सकता है, क्या मतलब खतरा होगा आपको, PLANE के साथ क्या होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में आखिर तक, हर एक चीज़ आपको पता लग जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, समय की बर्बादी को ना करते हुए।
सब्सक्राइब कीजिए techissue को, नोटिफिकेशन बेल को दबाना मत भूलिए हमारी टेक रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले कुछ छोटी मोटी बातें जो मैं आप सबसे कह देना चाहता हूँ। आज तक मेरे पास ऐसा कोई भी मतलब इन्फॉर्मेशन नहीं है सबूत के साथ जहाँ पे मैं ये चीज़ देख सकता हूँ कभी भी ऐसा चीज़ हुआ है जहाँ पे मतलब PLANE में सच में अचानक से फ्यूल ख़त्म हो गया है या फिर कुछ और प्रॉब्लम जिसकी वजह से PLANE क्रैश हो गया है। तो फ्यूल रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम मैंने आज तक नहीं सुना, नहीं देखा सबूत के साथ। वैसे तो फेक वीडियो बनाने वालों की कमी नहीं है यूट्यूब में, तो उन चीज़ों को इग्नोर मारो। और इस वीडियो को जो लोग देख रहे हैं वो समझ ले बस टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग या फिर मसाला लगा के थोड़ा चटपटा बना के पेश किया गया है, क्योंकि एक ही तरीके का वीडियो अगर हम देखते रहते हैं तो बोर सा हो जाते हैं। इसलिए मैंने सोचा चलो आज कुछ अलग करते हैं। तो प्लीज़ यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोगों को अलग अलग फोबिया होता है, जिन चीज़ों को सुनने के बाद उनको मतलब डर सा लगने लगता है। तो अगर आप ऐसे किसी मतलब बीमारी से जूझ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को ना ही देखें, तो आपके लिए बेहतर होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर PLANE में फ्यूल पूरा नहीं होगा, आधा रोड तय करने के बाद या फिर आधी सफ़र तय करने के बाद जब फ्यूल के मीटर पे पायलट की आंख जाएगी और वो देखेगा कि भाई अब तो फ्यूल जो कि है बिल्कुल भी नहीं है, तो यहाँ पे क्या चीज़ें स्टार्ट हो जाएगी। तो सबसे पहले आधे लोगों को जब ये बात पता चलेगा तो उनमें से जो मतलब बुज़ुर्ग वगैरह है, जो दिल के कमज़ोर लोग हैं, वो तो हार्ट अटैक से ही मर जाएंगे। लेकिन जो लोग बच जाएंगे उनके साथ क्या होगा? तो सबसे पहले बात जो कि आएगी वो है PLANE का प्राइमरी इंजन जो कि है काम करना ऑफ कर देगा, और कुछ समय बाद जब फ्यूल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा और उस समय सेकेंडरी जो एक इंजन होता है वो भी काम करना बंद कर देगा, और इसके वजह से PLANE में लगा हुआ टरबाइंस काम नहीं करेंगे। और टरबाइंस ऑफ होने का मतलब यहाँ पे ये है कि PLANE तो ना आगे जाएगा ना पीछे जाएगा, PLANE अब सीधा नीचे जाएगा। ये तो ज़्यादातर लोगों को पता था। लेकिन इसके बाद क्या होगा, PLANE जैसे जैसे अपना हाइट खोता जाएगा वैसे वैसे PLANE के अंदर जो कि है लाइट्स भी ऑफ होती जाएगी। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि PLANE में कोई बैटरी वगैरह का सिस्टम नहीं होता है। PLANE में क्या होता है, जब टरबाइन घूमता रहता है तो उसी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है और उसी से जो कि है सारी की सारी चीज़ें काम करते हैं। अब यहाँ पे टरबाइंस ऑफ होने के बाद मैंने क्यों बोला धीरे धीरे अंधेरा होता जाएगा, क्योंकि PLANE जब अपना हाइट खोता लगेगा तो ऐसे में टरबाइंस तो घूमेंगे लेकिन उतना ज़्यादा आरपीएम पे नहीं घूमेगा जिससे उस PLANE को मतलब अपनी ज़रूरत की इलेक्ट्रिसिटी मिलता था।
मिलेगा, थोड़ा कम मिलेगा। और ऐसे ऐसे जितना हाइट खोता जाएगा एयर की प्रेशर उतनी ज़्यादा कम होता जाएगा और ऐसे में चीज़ें जो कि है उतनी कम, मतलब आपकी जो टरबाइन है वो घूमेगा और ऐसे में इलेक्ट्रिसिटी भी कम प्रोड्यूस होगा। सिंपल सी चीज़ है। यहाँ पे रेडर पे कुछ भी नहीं दिखेगा, जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी कट आउट होगा वैसे में ही रेडर ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जाने का मतलब है ट्रांसपोंडर ऑफ कर देना, और ट्रांसपोंडर ऑफ होने के मतलब ये होता है जहाँ पे बैठ के उस PLANE को मॉनिटर किया जा रहा था वो लोग सोचेंगे कि PLANE के साथ कुछ तभी के तभी दुर्घटना हो गया है जिसकी वजह से अब वो चीज़ दिखाई नहीं दे रहा है। और ऐसे में सभी जगह पे ये सिग्नल जाएगा कि हाँ आपके वहाँ अगर ऐसा कोई क्रैश हुआ है तो प्लीज़ उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमको दे दीजिएगा। मतलब आपके मरने से पहले आप मरने वाले हो ये जानकारी पहुंच जाएगी आपकी कंट्री में जो भी सिक्योरिटी एजेंसी है उन सभी के पास। यहाँ पे और क्या चीज़ें हो सकता है, यहाँ पे जब PLANE अपना हाइट खोने लगेगा तब वहाँ पे जो भी मतलब पायलट है वो अगर वेल ट्रेंड होगा तो यहाँ पे कम से कम नुकसान के साथ उस PLANE को लैंड करवा सकता है पानी में। लेकिन अगर बात होता है ना भाई किसी स्मूथ सरफेस की या फिर किसी भी तरीके की सरफेस की, तो वहाँ पे PLANE को लैंड करवाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोलिक रिलीज ही नहीं होगा, क्योंकि हाइड्रोलिक को एक्टिवेट करने के लिए जितने भी मैकेनिज्म है वो भी चलता है इलेक्ट्रिसिटी से। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी भाई प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा है तो कैसे खुलेगा, मतलब बचने का कोई चांस होगा ही नहीं। तो भाई ये सारी बातें सुनने के बाद अगर आप डर गए हैं तो प्लीज़ ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अगर कभी होता है तो क्या होगा ये मैंने आप सभी को बता दिया है। और ज़्यादातर लोगों के दिमाग में कुछ छोटी मोटी सवाल होता है जो मैं आज दूर कर देना चाहता हूँ। ज़्यादातर लोग देखते हैं जब कोई PLANE लैंड होता है तो उसके पास एक छोटी सी कार जैसा कुछ खड़ा हुआ होता है और वहाँ से एक तार या फिर कह लीजिए पाइप जैसा कुछ निकला हुआ आप लोग देखते हैं। तो ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि उस टाइम जो कि है उस PLANE को रिफ्यूल किया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। वो एक जनरेटर है जिसके ज़रिए उस PLANE को पावर सप्लाई दिया जाता है, क्योंकि जब PLANE लैंड है तो उस वक्त उसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं जनरेट हो सकता क्योंकि टरबाइन नहीं घूम रहे हैं। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि PLANE में बैटरी वाला कोई सिस्टम नहीं होता है, उनकी जो पावर है वो डायरेक्ट टरबाइन से ही आते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये थोड़ा सा हटेला सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं बहुत ही थक चुका हूँ, मेन रीज़न यही है कि आज कोई और टेक्नोलॉजी के टॉपिक पे मैंने वीडियो नहीं बनाया। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और सपोर्ट के लिए भाई सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा सकते हो। मिलता हूँ एक और नया फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।